नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत की रक्षा से रिलेटेड बहुत बड़ी खबर आ रही है, जो हर भारतीयों को बहुत खुशी देने वाली खबर है। भारत के संस्थान डीआरडीओ ने अग्नि फाइव मिसाइल का परीक्षण सफलतापूर्वक कर लिया है। यह मिसाइल एमआईआरवी टेक्नोलॉजी से काम करती है। एमआईआरवी टेक्नोलॉजी क्या होती है दोस्तों, आइए डिटेल में आपको बताता हूँ। दरअसल दोस्तों, जब कभी कोई मिसाइल किसी अपने दुश्मन देश की धरती पर लॉन्च की जाती है तो वहाँ पर कई चीज़ें होती हैं, जैसे कि उनकी मिसाइल्स होती हैं, उनका डिफेंस सिस्टम होता है जो उनको बचाता है किसी दूसरे देश की मिसाइल आने से। सपोज भारत कोई मिसाइल अपनी मारता है पाकिस्तान के पास, तो पाकिस्तान के पास भी डिफेंस सिस्टम होगा, तो उसका जो डिफेंस सिस्टम होगा वो अपनी एक मिसाइल निकाल के भारत की मिसाइल को हवा में ही मार देगा। ये काम होता है डिफेंस इक्विपमेंट सिस्टम का। दोस्तों, अगर यह मिसाइल एक आ रही होगी तो डिफेंस सिस्टम उसको उसको अपने रडार में कैप्चर करेगा और उसे मार देगा। लेकिन इसी के जगह अगर एक से ज़्यादा मिसाइल आ रही होगी तो डिफेंस सिस्टम भी कंफ्यूज हो जाएगा। तो M R I, M I R V जो टेक्नोलॉजी है ये डिफेंस सिस्टम को ऐसे ही कंफ्यूज कर देती है। दरअसल इस मिसाइल में क्या होती है, छोटे-छोटे वॉरहेड लगे होते हैं, यानी कि छोटे-छोटे परमाणु बम लगे होते हैं, वो मल्टीपल निकलते हैं, एक साथ कई निकलते हैं, तो डिफेंस सिस्टम कंफ्यूज हो जाता है। वो अगर मारेगा भी तो किसी एक वॉरहेड को मार पाएगा, बाकी के जो वॉरहेड बचे होंगे वो उसकी हिट कर जाएँगे उसकी धरती पर। दोस्तों, आपको बता दूँ कि जो छोटे परमाणु बम होते हैं उसकी, उसका जो वजन होता है वो औसतन 600 किलोग्राम का होता है, और जो पूरा परमाणु बम होता है उसका जो औसतन वजन होता है 1200 किलोग्राम का होता है। तो अब आप इसी से अंदाज़ा लगा लीजिए कि अगर 2-3 वॉरहेड अगर किसी दुश्मन देश में ये गिर गए तो उस देश का क्या हाल होने वाला है, उस सिटी का क्या हाल होने वाला है, पूरा नक्शा बदल जाएगा। और आपको बता दूँ कि इस मिसाइल की खासियत कुछ और, इसकी जो स्पीड है ये आवाज़ की जो स्पीड होती है उससे 24 गुना ज़्यादा इसकी स्पीड है, यानी कि 24 मैक की स्पीड है। इस मिसाइल का वजन 50,000 किलोग्राम है। इस मिसाइल को रोड से भी लेकर जाया जा सकता है और रेलवे से भी लेकर जाया जा सकता है। इसकी जो लंबाई है वो 17 मीटर की है और जो चौड़ाई है वो 2 मीटर की है। और सबसे बड़ी बात, इस मिसाइल को पूरी तरह से भारत में ही डेवलप किया गया है। इस मिसाइल की अगर लागत की बात करें तो 50,000 करोड़ रुपए की लागत है और अगर डॉलर की बात करें तो 7 मिलियन डॉलर। अग्नि 5 मिसाइल का जो परीक्षण किया गया है ये मिशन दिव्यास्त्र के अंतर्गत किया गया है। दोस्तों, एक सबसे बड़ी बात आपको बता दें कि अब उन चुनिंदा देशों की लिस्ट में भारत का नाम शामिल हो गया है जिसके पास एमआईआरवी टेक्नोलॉजी वाली ये मिसाइलें हैं। दरअसल इसमें सबसे पहला तो नाम यूएस का आता है, फिर रसिया का आता है, चाइना का नाम आता है, फ्रांस का नाम आता है, यूके का नाम आता है और उसके बाद भारत का नाम आता है, जिसको सुनने के बाद बहुत खुशी होती है। कहने के लिए तो सन 2017 में, में पाकिस्तान ने भी इसको डेवलप कर लिया है और उसका परीक्षण कर लिया है, लेकिन दुनिया ने उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया क्योंकि पता नहीं क्या उन्होंने किया है क्या नहीं किया है, किसी को कुछ नहीं पता।
लेकिन जो Bharat की ये सफलता है, इसको कई लोगों ने, कई देशों ने रिकॉग्नाइज़ किया है, इसलिए हमारा नाम इन बड़े बड़े देशों के नाम के साथ जुड़ गया है। दोस्तों M I R V technology का दरअसल पूरा नाम है multiple independently targetable re entry vehicle है। आपको यह बता दूं कि इसमें जो वॉरहेड लगे होते हैं, इसमें एवरी वॉरहेड वॉरहेड को एक गाइडेंस इसको दी जाती है और इसमें एक नेविगेशन सिस्टम भी लगाना पड़ता है। दोस्तों, इस मिसाइल की जो मारक क्षमता है वो 6000 किलोमीटर की है, यानी कि आप ऐसा समझ लीजिए कि अगर हम इसको Bharat के हिस्से राजस्थान से अगर मारना चाहें चीन को, तो चीन का कोना कोना हम मार सकते हैं इस मिसाइल के थ्रू। ये अग्नि फाइव मिसाइल जो है, ये Bharat की सबसे लंबी दूरी की मिसाइल हो गई है। अब हमारा इसको डेवलप करने का नज़रिया सिर्फ इसलिए नहीं है कि चलो हम इसको डेवलप कर लेते हैं, दरअसल इससे हमें किसी पे वॉर भी नहीं करना है, बस हमें अपने आप को बचा कर रखना है, इसलिए हमने इसको डेवलप किया है। और Bharat तो वैसे भी किसी भी देश से लड़ाई नहीं चाहता है, किसी से भी नहीं चाहता। पाकिस्तान भी हमसे नफ़रत करता है, चीन हमसे नफ़रत करता है, लेकिन हम उनसे लड़ाई नहीं चाहते हैं। हम चाहते हैं सभी अच्छे रहें, लेकिन अपने बचाव के लिए तो हमें अपनी सारे कदम उठाने पड़ेंगे, चाहे वो जो भी हो। ये जो डेवलपमेंट हुई है, इससे चीन बिल्कुल भी खुश नहीं है। चीन में बहुत ही इसकी नाखुश है। अब उसका इस पर रिएक्शन भी आने ही वाला है, ज़बरदस्त वाला, because चीन तो चाहता ही नहीं है कि Bharat उसके बराबर आके कहीं भी खड़ा हो। इवन चीन नहीं क्या, कोई भी देश हो, ये नहीं चाहता कि कोई भी उसके बराबर आकर खड़ा हो जाए, और फिर कोई पड़ोसी होता है तो वो तो बिल्कुल भी नहीं चाहेगा।